नमस्कार मित्रों और मेरे प्रिय छात्रों, Butterfly Study चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा आठवीं के गणित विषय का प्रश्न संग्रह 12.2 लेकर प्रस्तुत हैं। पहला प्रश्न है, माँ की आयु बेटी की आयु से 25 वर्ष अधिक है। आठ वर्ष बाद बेटी तथा माँ की आयु का अनुपात चार अनुपात नौ हो जाएगा, तो बेटे की आयु ज्ञात कीजिए। माना बेटे की आयु यक्स वर्ष है, तो माँ की आयु चूँकि 25 साल अधिक है बेटे की आयु से, तो यक्स में 25 हो जाएगा, तो वो माँ की आयु हो जाएगी। आठ वर्ष बाद, जो कि दिया हुआ है प्रश्न में, बेटे की आयु आठ वर्ष बाद आठ धन यक्स धन आठ हो जाएगा। वर्तमान में बेटे की आयु यक्स है और बाद में आठ वर्ष के बाद यक्स धन आठ हो जाएगा, तो माँ की आयु यक्स धन पच्चीस है वर्तमान में, तो आठ वर्ष के बाद माँ की आयु आठ धन पच्चीस धन आठ होगी। इस प्रकार से माँ की उम्र यक्स धन तैंतीस वर्ष, आठ यक्स धन पच्चीस धन आठ जोड़ने पर माँ की आयु, माँ की उम्र आठ यक्स धन तैंतीस वर्ष दिया गया है। ये बेटी की आयु है यक्स धन आठ, आठ वर्ष बाद, और ये माँ की आयु है आठ वर्ष बाद। दोनों की आठ वर्ष बाद दोनों की उम्र का जो औसत है चार अनुपात नौ है, तो तिर्यक गुणा करने पर हमको जो समीकरण प्राप्त होगा, इसका गुणा इसमें किया नौ एक धन आठ, नौ एक धन आठ और चार एक धन तैंतीस, चार एक धन तैंतीस। अब इस बहत्तर को यहाँ ले गया, चार एक्स को यहाँ लाया, तो ये धनात्मक संख्या तो ऋणात्मक हो जाएगी, ऋणात्मक संख्या है तो धनात्मक, ये धनात्मक संख्या ऋणात्मक हो जाएगी। तो क्या होगा, नौ एक्स में से चार एक्स घट गया, बचा पाँच एक्स, ये धन बहत्तर था तो ऋण बहत्तर हो जाएगा, एक सौ बत्तीस ऋण बहत्तर साठ हो जाए, पाँच एक्स बराबर साठ, एक्स बराबर साठ बटे पाँच, तो एक्स बराबर बारह। अतः वर्तमान में बेटे की आयु बारह वर्ष है। दूसरा प्रश्न है, किसी भिन्न का हर उसके अंश से बारह अधिक है, उसके अंश में से दो घटाने पर तथा हर में सात जोड़ने पर, दो घटाने तथा हर में सात जोड़ने पर प्राप्त भिन्न एक बटा दो के समतुल्य होता है, तो उस भिन्न का मान बताइए। माना भिन्न की भिन्न का अंश यक्स है, तो भिन्न का हर यक्स धन बारह है, तो अतः भिन्न यक्स बटे यक्स धन दो, ये पहला समीकरण हो गया। दिया गया है अंश को दो कम करने पर और हर को सात बढ़ाने पर भिन्न का मूल्य एक बटा दो के समतुल्य होता है, यानी बराबर होता है। तो यक्स ऋण दो बटा यक्स धन बारह धन सात बराबर एक बटा दो होता है। सात बढ़ाने पर बारह पहले ही दिया गया है, यहाँ पर यक्स भिन्न का हर एक धन बारह और सात बढ़ाने पर, तो सात बढ़ाया, सात बढ़ाया यानी इतना किया, और भिन्न का अंश यक्स है, तो यक्स में दो कम करने पर, इसलिए यक्स में दो बटे यक्स धन बारह धन सात बराबर एक बटा दो के समतुल्य होता है। तो तिर्यक गुणा करने पर इसका गुणा इसमें और इसका गुणा इसमें करने पर दो यक्स ऋण दो और एक यक्स धन बारह धन सात, तो बारह और सात उन्नीस, यक्स धन उन्नीस हो जाएगा। दो यक्स ऋण चार, तो दो यक्स में से यक्स घट जाएगा, इसको इधर लाएंगे तो, और ये धन चार है तो ये ऋण चार है तो धन चार हो जाएगा। दो यक्स में से यक्स गए यक्स बचा, उन्नीस और चार तेईस, तो यक्स समीकरण एक में यक्स बराबर तेईस रखने पर तो तेईस बटे तेईस धन बारह और तेईस बटे पैंतीस ये भिन्न होगा। तीसरा प्रश्न है, पीतल के मिश्रण में तांबे की तथा जस्ते का अनुपात तेरह अनुपात सात हो तो सात सौ ग्राम वजन वाले पीतल के बर्तन में जस्ते की मात्रा कितनी होगी? मिश्रण में तांबे तथा जस्ते का अनुपात, मिश्रण कहो चाहे पीतल कहो, ये दोनों को मिलाकर पीतल ही बनता है। पीतल में तांबे का तथा जस्ते का अनुपात तेरह अनुपात सात है। माना कि सौ ग्राम वजन वाले पीतल में तांबे का वजन तेरह यक्स तथा जस्ते का वजन सात यक्स है, ठीक है। तो अतः तेरह यक्स धन सात यक्स बराबर सात सौ ग्राम, सात सौ ग्राम के बराबर होता है। तो तेरह यक्स और सात यक्स जोड़ देंगे बीस यक्स, बीस यक्स बराबर सात सौ, यक्स बराबर सात सौ बटे बीस, इसको भाग देंगे तो आएगा पैंतीस, तो हो जाएगा यक्स बराबर पैंतीस। तो पीतल में जस्ते का वजन सात यक्स है, सात यक्स में पैंतीस का गुणा करेंगे तो दो सौ पैंतालीस ग्राम हो जाएगा। तब पीतल में जस्ते का वजन दो सौ पैंतालीस ग्राम है। तीन क्रमिक पूर्ण संख्याओं का योगफल पैंतालीस से अधिक किंतु चौवन से कम है, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। तीन क्रमिक संख्या ज्ञात करना है। माना कि पहली संख्या यक्स है, क्योंकि क्रमिक संख्या है, दूसरी संख्या एक धन यक्स, एक धन एक, तीसरी संख्या एक धन दो है, तो यक्स, एक धन एक, एक धन दो, ये सभी संख्याएं हैं। पहली संख्या, दूसरी संख्या और तीसरी संख्या, ये क्रमिक संख्याएं। शर्त के अनुसार दिए गए आंकड़े के अनुसार यक्स धन एक धन एक धन एक धन दो बराबर ये बड़ा है पैंतालीस से, तो तीन यक्स धन तीन, क्या तीन, एक दो तीन यक्स है तो तीन यक्स हो गया और एक और ये दो मिला के तीन हो गया, तीन यक्स धन तीन बड़ा है पैंतालीस से, तो तीन यक्स धन तीन ऋण तीन बड़ा है पैंतालीस ऋण तीन, तो पैंतालीस में से तीन को घटा दिया और तीन ऋण तीन से घट गया, यहाँ बचा तीन यक्स और यहाँ बचा पैंतालीस में से तीन घट गया तो बयालीस आया। तीन यक्स बड़ा है बयालीस से, तो यक्स बड़ा हुआ बयालीस बटे तीन, इसको भाग दे दिया, यक्स बड़ा है चौदह से। यक्स चूँकि बड़ा है चौदह से, तो चौदह से बड़ा है तो चौदह से बड़ा पंद्रह होगा। यक्स बराबर पंद्रह, यक्स धन एक यानी पंद्रह धन एक बराबर सोलह, यक्स धन दो बराबर पंद्रह धन दो बराबर सत्रह, तो वह संख्याएं हो गई पंद्रह सोलह सत्रह। दूसरी शर्त के अनुसार, पहली शर्त में तो पैंतालीस से बड़ी संख्या थी, लेकिन दूसरी शर्त के अनुसार चौवन से छोटी संख्या है, तो यक्स धन एक धन एक धन एक धन दो छोटी है चौवन से, तो उसी प्रकार से ये तीन एक धन तीन छोटी संख्या है चौवन से, तो तीन एक्स बटे तीन छोटी संख्या है इक्यावन से तीन, तो तीन से भाग दिया तो तीन से तीन कट गया, सत्रह तीन इक्यावन, तो यक्स बराबर, क्योंकि ये छोटी संख्या है चौवन से छोटी संख्या है, तो यहाँ पे आया है कितना सत्रह, सत्रह से छोटी हो गई संख्या सोलह, यक्स बराबर सोलह, यक्स धन एक बराबर सोलह धन एक बराबर सत्रह, यक्स धन दो बराबर सोलह धन दो बराबर अठारह, तो ये तीन क्रमिक संख्याएं हो गई सोलह सत्रह और अठारह। दो अंकों वाली एक संख्या के दहाई स्थान पर अंक इकाई के स्थान की अंक की दुगुना है। अंकों के स्थान परिवर्तन से प्राप्त संख्या तथा मूल संख्या का योगफल छियासठ हो तो दी गई संख्या कितनी है। माना कि दो अंकों की संख्या जैसे यक्स जीरो और यक्स एक है, संख्या में इकाई स्थान पर ये इकाई स्थान पर है और ये दहाई स्थान पर है, तो वाली संख्या यक्स है। माना कि दो अंक वाली संख्या इकाई स्थान वाली संख्या यक्स है तो दहाई के स्थान वाली संख्या दो यक्स है। तो दहाई के स्थान वाली संख्या का मान दो यक्स में दस का गुणा कर देंगे तो दो दहा में बीस है, क्योंकि दहाई के स्थान वाली संख्या का मान उससे दस गुना बड़ा होगा, तो ये हो गया बीस यक्स। दो अंकों की संख्या दस, दो यक्स धन यक्स, बीस यक्स धन यक्स यानी इक्कीस यक्स। दूसरी शर्त के अनुसार संख्याओं का स्थान बदलने या परिवर्तन करने पर प्राप्त नई संख्या दस यक्स धन दो यक्स, दस यक्स धन बारह यक्स, ये संख्या हो गई बारह यक्स हो गई, दस यक्स और इसमें दो यक्स जोड़ दिया तो ये हो गई बारह यक्स। बारह यक्स दिए गए आंकड़े के अनुसार इक्कीस एक्स धन बारह एक्स बराबर छाछठ होता है, सिक्सटी सिक्स। तो इसको जब इसको काटते हैं, इसका विलोपन किया और इसको काटा तो तैंतीस है, इसको इसको जोड़ेंगे तो हो गया कितना हो जाए तैंतीस यक्स बराबर छाछठ, यक्स बराबर छाछठ बटे तैंतीस, यक्स बराबर दो। इकाई स्थान की संख्या दो जो है इकाई स्थान की संख्या है और दहाई स्थान वाली संख्या दो गुणे दो बराबर चार यानी उसकी दुगुनी है। तो दो अंक वाली संख्या का अंक इक्कीस यक्स पहला और इक्कीस यक्स गुणे दो यानी बयालीस, तो ये बयालीस हो गया और ये वैसे ये चार और दो छः और चार और दो छः, छाछठ होता है। छठवां प्रश्न है, किसी एक नाट्यगृह में नाटक के लिए दो सौ रुपये वाले तथा सौ रुपये वाले कुछ टिकट बेचे गए। दो सौ रुपये वाले टिकटों की संख्या सौ रुपये वाले टिकटों की संख्या से बीस अधिक रही। दोनों प्रकार की टिकटों की बिक्री से नाट्यगृह को सैंतीस हज़ार रुपये मिले हों तो सौ रुपये वाले टिकट कितने टिकट बिकी? सौ रुपये वाले टिकट यक्स हैं और दो सौ रुपये वाले जो टिकट हैं यक्स धन बीस, यानी इससे बीस ज़्यादा हैं, बराबर उसका मान कितना होता है सैंतीस हज़ार रुपये आता है। इसका अब उत्तर शुरू करते हैं, हल करेंगे। माना कि सौ रुपये वाले टिकटों की संख्या यक्स है तो दो सौ रुपये वाले बेचे गए टिकट यक्स धन बीस, तो सौ रुपये वाले बेचे गए टिकटों का मूल्य यक्स गुणे सौ यानी सौ यक्स, दो सौ रुपये वाले बेचे गए टिकटों का मूल्य यक्स धन बीस गुणे दो सौ, तो दो सौ यक्स धन चार हज़ार, इसका जो गुणा करेंगे तो इतना हो जाएगा। तो दो सौ यक्स धन चार हज़ार, दोनों प्रकार के टिकटों का मूल्य दिया गया है सैंतीस हज़ार रुपये, तो सौ यक्स धन दो सौ यक्स धन चार हज़ार बराबर सैंतीस हज़ार, तो तीन सौ यक्स, ये दो सौ यक्स और सौ यक्स मिलके तीन सौ यक्स धन चार हज़ार बराबर सैंतीस हज़ार। अब दोनों तरफ में चार हज़ार घटा दिया, तीन सौ यक्स ऋण सैंतीस हज़ार में चार हज़ार घटा दिया तो तीन सौ यक्स बराबर तैंतीस हज़ार, तो यक्स बराबर तैंतीस हज़ार बटे तीन सौ, ये जीरो जीरो कट गया, तीन सौ तीन बटे यक्स बराबर एक सौ दस। तो यक्स हमको मालूम करना था, यक्स क्या है सौ रुपये के टिकट की संख्या एक सौ दस रुपये। सातवां प्रश्न, तीन क्रमिक प्राकृतिक संख्याओं में सबसे छोटी संख्या का पाँच गुना सबसे बड़ी संख्या के चार गुने से नौ अधिक है, तो वह संख्या कौन सी है? माना तीन क्रमिक प्राकृतिक संख्याएं यक्स, यक्स धन एक, यहाँ पे एक नहीं लिखा, यक्स धन दो, ये तीन संख्याएं हो गई। सबसे छोटी संख्या पाँच यक्स और पाँच गुना बड़ी संख्या पाँच यक्स, सबसे छोटी के पाँच गुना बड़ी संख्या पाँच यक्स, चार गुना बड़ी संख्या चार यक्स धन दो। दिया गया है शर्त के अनुसार सबसे छोटी संख्या पाँच गुना से नौ अधिक है और बड़ी संख्या की चार गुना है। अच्छा, पाँच यक्स बराबर चार यक्स धन दो धन नौ, नौ, नौ ज़्यादा है, पाँच गुना से नौ ज़्यादा है, पाँच गुना से नौ अधिक है, तो पाँच यक्स बराबर चार यक्स धन आठ धन नौ, तो पाँच यक्स ऋण चार यक्स बराबर सत्रह, यक्स बराबर सत्रह, यक्स धन एक बराबर सत्रह धन एक अट्ठारह, और यक्स धन दो यानी सत्रह धन दो बराबर उन्नीस। वे क्रमिक प्राकृतिक संख्याएं हैं सत्रह अट्ठारह उन्नीस। राजू ने एक साइकिल आठ प्रतिशत लाभ लेकर अमित को बेची। अमित ने चौवन रुपये खर्च करके उसे दुरुस्त कराई। उसी साइकिल को उसने निखिल को ग्यारह सौ चौंतीस रुपये में बेची। अमित को इस व्यवहार में लाभ या हानि नहीं हुई, तो राजू ने वह साइकिल कितने में खरीदी? माना कि राजू ने, यहाँ पे माना लिखेंगे, माना राजू ने साइकिल एक रुपये में खरीदी। राजू ने आठ प्रतिशत लाभ लेकर अमित को बेची। राजू के लिए साइकिल का विक्रय मूल्य यक्स धन आठ यक्स बटे सौ, ये क्योंकि आठ प्रतिशत लाभ लेके बेचा था। तो अमित के लिए साइकिल का क्रय मूल्य, अमित के लिए साइकिल का क्रय मूल्य यह जितने में उसने बेचा और उसके बाद उसने जो है चौवन रुपये खर्चा भी किया था साइकिल की मरम्मत करने के लिए, एक धन आठ यक्स बटे सौ, ये क्या है, आठ प्रतिशत लाभ लेकर बेचा था, तो वो भी उसी में विक्रय मूल्य उसके लिए क्रय मूल्य हो गया अमित के लिए। जो राजू के लिए विक्रय मूल्य वही क्रय मूल्य अमित के लिए है। और चौवन रुपये खर्चा किया है तो चौवन रुपये अमित ने मरम्मत के लिए खर्च किए। अमित ने बिना किसी हानि लाभ के निखिल को ग्यारह सौ चौंतीस रुपये में बेच दिया। माना राजू ने वह साइकिल एक रुपये में खरीदा, राजू ने आठ प्रतिशत लाभ लेकर अमित को बेच दिया। अमित के लिए क्रय मूल्य मरम्मत के साथ इतना हुआ यक्स धन आठ यक्स बटे सौ धन चौवन। फिर अतः यक्स धन आठ यक्स बटे सौ बराबर एक सौ ग्यारह सौ चौंतीस ऋण चौवन। यक्स धन आठ यक्स बटे सौ बराबर एक हज़ार अस्सी, जब चौवन घटाएंगे तो इतना आएगा सौ यक्स, इसका जब गुणा करेंगे सौ यक्स धन आठ यक्स बटे सौ बराबर एक हज़ार अस्सी, एक हज़ार एक सौ आठ यक्स बटे सौ बराबर एक हज़ार अस्सी। अब एक हज़ार अस्सी यक्स बराबर एक हज़ार अस्सी बटे एक सौ आठ गुणे सौ, इसको काट दिए तो यहाँ दस आया, यक्स बराबर दस गुणे सौ बराबर यक्स बराबर एक हज़ार। राजू के लिए साइकिल का क्रय मूल्य एक हज़ार रुपये। किसी खिलाड़ी ने एक मैच में एक सौ अस्सी रन बनाए, दूसरे मैच में उसने दो सौ सत्तावन रन बनाए, तीसरे मैच में उसने कुल कितने रन बनाए होंगे कि उन मैचों में उसके रनों का औसत दो सौ तीस हो जाएगा। माना क्रिकेट खिलाड़ी ने तीसरे मैच में कुल यक्स रन बनाए, तीनों मैच में बनाए गए रनों का औसत दो सौ तीस है। औसत क्या होता है? औसत बराबर कुल रनों की संख्या बटे कुल मैचों की संख्या, तो बराबर दो सौ तीस के बराबर होती है। तो पहले मैच में एक सौ अस्सी, दूसरे मैच में दो सौ सत्तावन और तीसरे मैच का मालूम नहीं, बटे तीन, तो दो सौ तीस और इधर करने पर होता है इस एक सौ अस्सी धन दो सौ सत्तावन धन यक्स बराबर दो सौ तीस गुणे तीन, क्योंकि वो उसका औसत है।
तो तीन का गुणा कर देंगे तो ये हो गया चार सौ सैंतीस एक दो सौ सत्तावन एक सौ चार सौ सैंतीस धन यक्स बराबर छः सौ नब्बे, तो यक्स बराबर छः सौ नब्बे ऋण चार सौ सैंतीस, यक्स बराबर दो सौ तिरपन। क्रिकेट खिलाड़ी ने तीसरे मैच में कुल दो सौ तिरपन रन बनाए होंगे। सुधीर की आयु वीरू की आयु के तिगुने से पाँच अधिक है। अनिल की आयु सुधीर की आयु की आधी है। सुधीर और वीरू की आयु का योगफल तथा अनिल की आयु के तिगुने का पाँच अनुपात छः है, तो वीरू की आयु ज्ञात कीजिए। माना कि वीरू की, वीरू की उम्र यक्स वर्ष है, सुधीर की आयु तीन यक्स धन पाँच वर्ष हो गई। अनिल की उम्र सुधीर की आयु की आधी है, तो अनिल की उम्र तीन एक धन पाँच बटे दो आधी है, तो इसलिए प-, तीन एक धन पाँच बटे दो ये सुधीर की उम्र है एक वर्ष। सुधीर और वीरू की आयु का योग तीन एक धन पाँच धन यक्स बराबर चार एक धन पाँच, ये समीकरण तैयार होता है। तीन गुना अनिल की उम्र, इसमें तीन गुना है, इसका तीन गुना है अनिल की उम्र तीन एक धन पाँच बटे दो का तीन गुना सुधीर की तथा वीरू की उम्र बटा तीन गुना अनिल की उम्र का अनुपात है पाँच और छः, पाँच बटे छः का अनुपात है पाँच अनुपात छः। तो चार एक धन पाँच बटे तीन कोष्टक में यक तीन एक धन पाँच बटे दो और उसका अनुपात है पाँच अनुपात छः का, इसका तिर्यक गुणा करेंगे तो ये समीकरण हमें प्राप्त होगा छः चार यक्स धन पाँच और पाँच गुणे तीन, तीन एक धन पाँच बटे दो। दोनों पक्षों में तीन से भाग देने पर, तीन से जब भाग देंगे दोनों पर तो हमें ये चीज़ प्राप्त होती है दो चार एक धन पाँच, पाँच तीन एक धन पाँच बटे दो, तो चार दूनी आठ यक्स धन पाँच दूनी दस बराबर पंद्रह आठ यक्स धन दस बराबर पंद्रह यक्स धन पच्चीस बटा दो। दोनों पक्षों में दो से गुणा करने पर दो यक्स आठ यक्स धन दस पंद्रह यक्स धन पच्चीस बटे दो गुणे दो, तो सोलह यक्स धन बीस पंद्रह यक्स धन पच्चीस, सोलह यक्स में से पंद्रह यक्स घट गया, पच्चीस में से बीस घट गया, यक्स बराबर पाँच, वीरू की उम्र पाँच वर्ष है। इस प्रकार से हमारा यह प्रश्न संग्रह 12.2 समाप्त होता है। धन्यवाद।